नमस्कार, मैं हूँ हर्ष शर्मा और आप देख रहे हैं next9sports. लगातार बात हो रही है कि युवराज का दावेदार कौन है, क्योंकि yuvraj singh नंबर चार जब से छोड़ के गए हैं, नंबर चार पे अच्छे बल्लेबाज नहीं आ रहे हैं। लेकिन श्रेयस अय्यर को दावेदार माना जा रहा था और अच्छे बल्लेबाजी करते हैं श्रेयस अय्यर, इसलिए yuvraj singh का दावेदार बताया गया इन्हें। और श्रेयस अय्यर ने कल साबित भी कर दिया कि क्यों हैं वो अच्छे दावेदार और उन्हें नंबर चार पे क्यों खिलाना चाहिए। हालाँकि कल उनकी बल्लेबाजी नंबर चार पे नहीं आई, लेकिन श्रेयस अय्यर जब बल्लेबाजी करने आए, पहले देखा गया कि टीम की शुरुआत अच्छी नहीं रही, इंडिया की टीम की शुरुआत ज़्यादा अच्छी नहीं रही और शिखर धवन मात्र तीसरी गेंद पर आउट हो गए, ओवर स्टार्ट हुए, तीसरी गेंद पर आउट हो गए पहले ही ओवर की और दो रन बनाकर पवेलियन लौट गए। लेकिन उसके बाद रोहित शर्मा और विराट कोहली ने पारी को संभाला और रोहित शर्मा के साथ चौहत्तर रन की शानदार पार्टनरशिप करी कप्तान विराट कोहली ने और उसके बाद रोहित शर्मा पवेलियन लौट गए। और उसके बाद नंबर चार की बल्लेबाजी आती है, ऋषभ पंत बल्लेबाजी करने आए, उनसे काफ़ी उम्मीदें थी, लेकिन कार्लोस ब्रेथवेट जब बॉलिंग करने आए तो उन्हें बीस रन पर ही पवेलियन वापस लौटना पड़ा। पैंतीस गेंद खेली, इस बीच उन्होंने दो चौके लगाए, सूझबूझ के साथ बल्लेबाजी करने की कोशिश करी, लेकिन उनके पास वो धैर्य नहीं लगता जो उनको होना चाहिए नंबर चार के लिए। उनको नंबर पाँच या नंबर छः की बल्लेबाजी मिलेगी तो ऋषभ पंत एक अच्छे बैट्समैन साबित हो सकते हैं, क्योंकि विकेट कीपर हैं, लगातार अच्छी फॉर्म में रहते हैं और उनका स्ट्राइक रेट ज़्यादातर अच्छा देखा जाता है। अगर वो नंबर चार पर खेलेंगे तो धैर्य नहीं है उस मुकाबले जो पारी को धीरे-धीरे आगे बढ़ाएं, क्योंकि नंबर चार के लिए काफ़ी धैर्य चाहिए होता है। और उसके बाद जब एक सौ एक रन पर ही भारतीय टीम के तीन विकेट गिर गए तो फिर आए श्रेयस अय्यर और कप्तान विराट कोहली की काफ़ी ज़्यादा लंबी पार्टनरशिप हुई। दोनों के बीच एक सौ पच्चीस रन की साझेदारी हुई, जो काफ़ी बड़ी साझेदारी हुई, सेंचुरी की पार्टनरशिप की साझेदारी हुई नंबर पाँच के लिए। और श्रेयस अय्यर ने काफ़ी अच्छी बल्लेबाजी करी। इस बीच कप्तान कोहली के साथ काफ़ी अच्छी बातचीत करते हुए दिखे ग्राउंड पर और उन्होंने काफ़ी अच्छी बल्लेबाजी का दिखाया कि युवराज का दावेदार क्यों माना जा रहा है, क्योंकि श्रेयस अय्यर ने अपनी पारी के दौरान पांच चौके और एक छक्का भी लगाया। इस बीच उन्होंने मिडल ओवर कैसे संभालता है पारी को वो भी दिखाया, क्योंकि yuvraj singh जब रहते थे तो अपनी पारी को संभालते थे, धीरे-धीरे आगे ले जाते थे और ज़रूरत पड़ने पे बड़े स्ट्रोक्स भी लगाते थे। ऐसा ही देखा गया कल श्रेयस अय्यर के साथ, जब विराट कोहली रन मार रहे थे तो वो दूसरे ओर से पारी को संभाल के चल रहे थे, लेकिन जब ऐसा लगा कि पारी कहीं ना कहीं धीरे हो रही है तो श्रेयस अय्यर ने भी शॉट्स लगाए, जिस जो इतने अच्छे परफेक्ट तरीके से शॉट लगाए गए जिससे उन्हें असली दावेदार माना जा रहा है अब नंबर चार का। अगर ऋषभ पंत कहीं ना कहीं नंबर पाँच पे खेलेंगे और श्रेयस अय्यर नंबर चार पे खेलेंगे तो ये जोड़ी भारतीय टीम को कहीं ना कहीं एक वर्ल्ड कप के लिए तैयार कर देगी कि नंबर चार और पाँच कुछ इस तरीके से दिखेंगे, क्योंकि ओपनर्स कहीं ना कहीं भारतीय टीम के सेट हैं। इसके बाद भारतीय पारी के कप्तान अच्छी पारी खेल रहे थे 120 रन पे, लेकिन आउट हो गए। कप्तान कोहली ने शानदार सेंचुरी बनाई 125 गेंदों में, जिस दौरान उन्होंने 14 चौके और एक छक्का लगाया। और श्रेयस अय्यर अपनी पारी को अंत तक ले गए और 250 रन जब इंडिया के हुए तो वो अपना विकेट गंवा कर चले गए। इकहत्तर रन की शानदार पारी खेली। जेस, जेसन होल्डर ने श्रेयस अय्यर को बोल्ड करा। उसके बाद भारतीय टीम ने दो सौ नवासी रन बनाए। दो सौ नवासी पे सात विकेट खो दिए थे भारतीय टीम ने और 50 ओवर में 280 रन का टारगेट दिया, जिसके बाद जब भारतीय टीम की अगर जब गेंदबाजी करने आई तो वेस्ट इंडीज़ की शुरुआत शुरुआत से ही अच्छी नहीं दिखी। क्रिस गेल जब बल्लेबाजी करने आए तो लग रहा था क्रिस गेल आज सेंचुरी मारेंगे, क्योंकि क्रिस गेल को आखिरी मैच में सेंचुरी अगर मारते हैं तो ए बी डिविलियर्स का बड़ा रिकॉर्ड तोड़ेंगे और सबसे ज़्यादा उम्रदाज खिलाड़ी होंगे जो रिकॉर्ड तोड़ेंगे सेंचुरी मारकर। तो क्रिस गेल की शुरुआत अच्छी नहीं रही, 24 गेंदें खेली और 11 रन मार पाए और एक चौका लगाया इस बीच उन्होंने। और वेस्ट इंडीज़ के काफ़ी दिग्गज बैट्समैन ज़्यादा अच्छा स्कोर नहीं कर पाए, केवल एवन लुइस थे जिन्होंने अर्धशतकीय पारी खेली और इसके अलावा निकोलस पूरन जिन्होंने बयालीस रन मारे। लेकिन इस बीच ये देखा गया कि भुवनेश्वर कुमार ने चार विकेट लिए। क्रिस गेल जो रन मार रहे, रन मार सकते थे और रन मार रहे थे, अच्छी लय पकड़ रहे थे धीरे धीरे, उन्हें आउट करा। ओपनर्स को शुरुआत में आउट करा, उसके बाद मिडल ओवर में आए निकोलस पूरन को बयालीस रन की पारी खेल के अर्धशतक की तरफ बढ़ रहे थे जब उन्हें आउट करा और रोस्टन चेज का तो शानदार गेंदबाजी करते हुए कैच पकड़ा, जिसे देखकर सब चौंक गए और कहीं ना कहीं भारतीय टीम की उम्मीद जगाई भुवनेश्वर कुमार ने और शानदार गेंदबाजी का प्रदर्शन किया भारतीय टीम ने और 210 रन पे ऑल आउट कर दिया वेस्ट इंडीज़ के खिलाड़ियों को। और ये भारत की डकवर्थ लुईस मेथड से 59 रन से शानदार जीत हुई और उनसठ रन की इस जीत को भारत को काफ़ी अच्छा असरदार माना जाएगा, क्योंकि अगला मैच करो या मरो के लिए होगा वेस्ट इंडीज़ का। अगर वो जीतते हैं तो सीरीज़ बराबर होगी, नहीं तो भारतीय टीम जीत जाएगी ये सीरीज़ दो एक दो ज़ीरो से, क्योंकि पहला मैच बारिश की वजह से रद्द हो गया। आप देखना होगा कि भारतीय जो भारतीय गेंदबाज हैं इतना अच्छा प्रदर्शन कर रहे हैं, भारतीय टॉप ऑर्डर इतना अच्छा प्रदर्शन कर रहा है और मिडल ऑर्डर में तो अब युवराज का दावेदार भी दिख रहा है। तो अब देखने वाली बात होगी कि अगले मैच में श्रेयस अय्यर कैसा प्रदर्शन करते हैं, कप्तान कोहली कैसा प्रदर्शन करते हैं, रोहित शर्मा कैसा प्रदर्शन करते हैं और भारतीय गेंदबाज किस तरीके से प्रदर्शन करते हैं। ऐसी ही तमाम खबरों के लिए हमारे साथ जुड़े रहें next9sports पर।